Hello everyone, welcome to Just Padhle. आज हम करेंगे the sound of music का part one, Evelyn Glennie listen to the sound without hearing it. तो हम इस स्टोरी में एवलिन ग्लेनी के बारे में बात करेंगे। एवलिन ग्लेनी बहुत ही ज़्यादा फेमस परक्यूशनिस्ट थी, लेकिन वो सुन नहीं सकती थी। It means she was deaf. लेकिन वो कैसे एक महान परक्यूशनिस्ट बनी, यही कहानी का ट्विस्ट है। थोड़ा सा हिंट हम ले लेते हैं। एवलिन ग्लेनी पहले तो ठीक थी, लेकिन थोड़े टाइम बाद उनकी जो सुनने की क्षमता थी वो धीरे धीरे कम हो गई। अब उनकी मॉम को एक बार याद आया कि जब वो एट इयर्स की थी ना, तो एवलिन ग्लेनी अपनी पियानो टर्न की वेट कर रही थी उनको बजाने के लिए। जब उनका नाम लिया गया तो एवलिन ग्लेनी ने रिस्पॉन्ड नहीं किया, तो उनकी माँ को वहीं पर हिंट मिल गया कि कुछ ना कुछ कमी है एवलिन ग्लेनी में। तो एक दिन क्या हुआ, जब वो इलेवन इयर्स की थी ना, तो उनके जो मार्क्स थे वो डिटरॉइट होने लग गए, मतलब वो बहुत कम होने लग गए एग्जाम में। तो उनकी हेड मिस्ट्रेस ने कहा उनकी मॉम को, उनके फादर को कि उन्हें कहाँ लेकर जाया जाए, स्पेशलिस्ट के पास लेकर जाया जाए। जब स्पेशलिस्ट के पास पहुँचे तो डॉक्टर ने कहा कि एक सीरियस नर्व ब्रेकडाउन हो गई है, जिसकी वजह से एवलिन सुन नहीं सकती है और उसे एक स्पेशल स्कूल में भेजा जाए। एवलिन ने जैसे ही ये जाना तो एवलिन को ऐसा लगा कि वो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है और वो उसका फ्यूचर जो है वो बिल्कुल ब्लैक हो चुका है। लेकिन एवलिन के अंदर एक डिटर्मिनेशन था कि उसे अपनी लाइफ को चेंज करना है, और वो कैसे एक परक्यूशनिस्ट बनी, परक्यूशनिस्ट एक भी नहीं मल्टी परक्यूशनिस्ट बनी, कैसे उसे हम जानेंगे इस स्टोरी में। तो चलिए अब हम चैप्टर को डिटेल में पढ़ लेते हैं, आइए देखते हैं। Hello everyone, welcome to Just Padhle. और आज हम करते हैं the sound of music, हमारी बी हाइव बुक का चैप्टर नंबर टू, उसका part one, that is Evelyn Glennie listen to the sound without hearing it. Means Evelyn जो थी वो म्यूजिक को बिना सुने महसूस कर लेती थी, मतलब फील करती थी, ठीक है। तो उन पर हमारी ये जो स्टोरी है वो बेस्ड है। यहाँ पर हमारे अबाउट the author के बारे में हम देखते हैं जिन्होंने ये चैप्टर को लिखा है। Deborah Cowley is a writer, वो एक राइटर हैं, ठीक है। She grew up in Toronto, वो टोरंटो में बड़ी हुई, पैदा हुई, और उन्होंने ग्रेजुएशन करी थी यूनिवर्सिटी ऑफ वेस्टर्न ओंटारियो से, and move to Ottawa for working purpose, और वो ओटावा वर्किंग पर्पस के लिए शिफ्ट हो गई थी। She worked on several T V documentaries for C B C's Man Alive. तो उन्होंने काफ़ी फिल्म करी है for C B C's Man Alive पर। Also in Egypt, और इजिप्ट में she wrote the first official guide book, और उन्होंने इजिप्ट में पहली ऑफिशियल गाइड बुक भी लिखी है, ठीक है। तो Deborah Cowley is a writer.
अब सबसे पहले हम पार्ट वन को स्टार्ट करें, Evelyn Glennie listen to the sound without hearing it. तो पढ़ने से पहले हमें क्या चीज़ों को देखना है, एक बारी हम रीड कर लेते हैं। God may have taken her hearing but he has given her back something extraordinary. मतलब यहाँ लिख रखा है कि भगवान ने एवलिन से सुनने की क्षमता तो खो दी, लेकिन उसे एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज भी प्रदान करी। ठीक है, she feels far more deeply than any four of us any of us. मतलब कि वो म्यूजिक को इतना महसूस कर सकती थी जितना हम सुनकर भी महसूस नहीं कर पाएंगे। ठीक है, that is why she express music so beautifully. इस वजह से वो संगीत को इतने प्यारा, हम ये कह सकते हैं, एक्सप्रेस कर सकती हैं। रीड the following account, आपको अकाउंट को पढ़ना है, of a person who fought against physical disability and made her life a success story. तो चलिए हम इसके बारे में पढ़ते हैं, जहाँ पर हम ये देखेंगे कि जो एवलिन ग्लेनी है वो अपनी फिजिकल डिसेबिलिटी से कैसे फाइट करती हैं और कैसे वो अपने करियर को आगे बिल्ड करती हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करें। Rush hour crowd jostle for position on the underground train platform. A slight girl looking younger than her seventeen years was nervous yet excited as she felt the vibration of the approaching train. तो यहाँ पर लिख रखा है रश our crowd jostle, मतलब कि जो प्लेटफॉर्म था वो अंडरग्राउंड था और वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा भीड़ थी, ठीक है, और लोग एक दूसरे पर ढकल रहे थे, ठीक है। अ स्लाइट कम गर्ल, स्लाइट मतलब कि कमज़ोर सी लड़की, थोड़ी सी वीक सी लड़की जो uh, जवान दिख रही थी अपने सेवनटीन ईयर से भी, वॉज नर्वस, वो बहुत ही ज़्यादा नर्वस थी, घबराई हुई थी, लेकिन हाँ उत्तेजित भी थी, एक्साइटेड भी थी। As she felt the vibration of the approaching train, जैसे ही वो वाइब्रेशन को महसूस कर रही थी जो ट्रेन जो है वो पास में आ रही थी। It was her first day at the prestigious Royal Academy of Music in London. उसका पहला दिन था कहाँ पर? प्रेस्टीजियस मतलब कि प्रतिष्ठित रॉयल अकेडमी ऑफ म्यूजिक कहाँ पर है वो? लंदन में है। एंड डॉन्टिंग, डॉन्टिंग मतलब कठिन enough for any teenager fresh from the Scottish farm. तो वो स्कॉटलैंड के हम ये कह सकते हैं बहुत ही नॉर्मल जगह से थी, स्कॉटिश फार्म मतलब विलेज ओरिएंटेड प्लेस से थी। अब वो कहाँ जा रही थी? And she was going to the Royal Academy of Music in London. और छोटी जगह से अगर हम कोई बड़ी जगह पे जाते हैं तो ऑफकोर्स ही बात है हमें घबराहट तो होगी ही, लेकिन जो एवलिन है वो पहली डेफ है, तो that is why उसको और भी ज़्यादा घबराहट होगी, है ना। तो यहाँ पर यही लिख रखा है। It was her first day at the prestigious Royal Academy of Music in London and daunting, और इतना कठिन for any teenager, कोई भी teenager के लिए, क्योंकि वो मात्र सत्रह साल की भी नहीं थी, ठीक है, fresh from Scottish farm. But this aspiring, aspiring मतलब बनने की इच्छा रखने वाला, when you want to become something, ठीक है, music musician faced a bigger challenge than most, she was profoundly deaf. तो यहाँ पर लिख रखा है कि हर टीनेजर के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है कि वो क्या करे।
आ, वो यहाँ पर मतलब कहीं कोई बड़ी जगह पे जाए। लेकिन एवलिन के लिए एक बहुत ही ज़्यादा सीरियस थिंग क्या थी, वो यह थी कि वो प्रोफाउंडली मतलब कि सीरियसली वो डेफ थी, मतलब उसे कुछ भी नहीं सुनाई देता था और वो म्यूजिशियन फील्ड में जा रही थी and that was so much challenging for her. Evelyn Glennie loss of hearing had been gradual. Evelyn Glennie की जो सुनने की क्षमता थी वो धीरे धीरे कम हो रही थी, मतलब कि ये नहीं था कि she was born deaf, no, she was born as a normal child, लेकिन धीरे धीरे उसकी जो सुनने की क्षमता थी वो कम होती जा रही थी। Her mother remembers noticing something was wrong when the eight year old Evelyn was waiting to play the piano. तो यहाँ पर उनकी मॉम बोलती हैं कि उन्हें थोड़ा सा याद आता है, she remembers noticing कि उन्होंने क्या चीज़ नोटिस करी थी, समथिंग कि कुछ uh, गलत है एवलिन के साथ। When the eight year old Evelyn, जब एवलिन आठ साल की थी वो इंतज़ार कर रही थी अपनी टर्न का पियानो बजाने के लिए। सो समथिंग she thought कि कुछ ना कुछ तो गलत है, ठीक है। कैसे उन्हें यहाँ पर थोड़ा सा हिंट मिला कि जो एवलिन थी वो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि थोड़ा सा प्रॉब्लम थी उसके अंदर। They called her name and she didn't move. अब जब एवलिन का नाम बुलाया गया ना कि एवलिन, एवलिन ने सुना ही नहीं, मतलब कि she didn't move, वो नहीं चल पाई। I suddenly realize she hadn't heard. तो वो यहाँ पर कहते हैं कि मेरे को सडनली अचानक से ये रियलाइज हुआ कि उसने सुना नहीं है, ठीक है। Says Isabel Glennie, Isabel Glennie वो कौन थी? एवलिन की मॉम थी। For uh, for quite a while, Evelyn managed to conceal her growing deafness from friend and teacher. तो यहाँ पर लिख रखा है for a quite a while, मतलब कुछ समय के लिए एवलिन मैनेज, एवलिन ने मैनेज किया कि वो छिप जाए हर ग्रोइंग डेफनेस, मतलब कि जो उसकी बढ़ती ना सुनने की क्षमता है उसे वो छुपा पाए लोगों से, समाज से, फ्रेंड से, टीचर से, लेकिन ज़्यादा समय तक वो ये चीज़ नहीं छुपा पाई। तो deafness from friends and teachers. But by the time she was eleven, लेकिन जब वो ग्यारह साल की हुई, her marks deteriorate, had deteriorated and her headmistress urged her parent to take her to a specialist. Here specialist refer to the doctor. तो यहाँ पर ये बोल रखा है but by the time she was eleven, लेकिन वो जब ग्यारह साल की हो गई तो उसके जो मार्क्स थे वो बहुत कम आते गए because she was unable to listen, है ना। तो उसकी जो आवाज़ थी वो ज, मतलब कि आवाज़ उसके कानों में नहीं जा रही थी, तो डेफनेस बढ़ रही थी। और जब वो ग्यारह साल की हुई तो उसे लगभग पूरा ही सुनना बंद हो गया। तो उसकी हेडमिस्ट्रेस ने कहा, टीचर ने कहा, प्रिंसिपल ने कहा कि हेडमिस्ट्रेस ने स्कूल की कि देखो इसे एक डॉक्टर के पास लेकर जाया जाए because उसके मार्क्स कम हो गए। It was then discovered that her hearing was severely impaired as a result of gradual nerve damage. तो यहाँ पर जब वो डॉक्टर के पास गए तो उन्होंने ये बोला कि उसकी जो हियरिंग पावर है वो बिल्कुल ही बंद ख़त्म हो गई है क्योंकि कोई नर्व डैमेज हो गई है, सीवियरली मतलब बहुत गंभीरता से कोई नर्व डैमेज हो गई है and she is unable to listen anything.
They were advised that she should be fitted with hearing aids and sent to the school for the deaf. अब उनको ये कहा गया, they were advised मतलब उनके पेरेंट्स को एडवाइस किया गया कि that she should be fitted with hearing aids, मतलब कि हियरिंग इक्विपमेंट्स के साथ उसको हेल्प करना चाहिए कि उसको कानों में मशीन नहीं होती वो लगा दो, ठीक है, कि थोड़ा बहुत सुनाई दे जाए उसे। And sent to the school for the deaf, और जो जिन्हें नहीं सुनाई देता स्पेशल स्कूल में एवलिन को भेजा जाए, because वो नहीं सुन पा रही थी तो उन्होंने कहा इक्विपमेंट से ट्राई कर लो, लेकिन साथ ही साथ उसे डेफ स्कूल में भेज दो। Everything suddenly looked black says Evelyn. तो एवलिन ने ये कहा कि हर चीज़ ब्लैक दिख रही थी, मतलब कि उसे ये दिख रहा था कि जो उसका फ्यूचर है वो बिल्कुल ब्लैक हो गया, ब्लैंक हो गया। She was unable to think properly that what she has to do, ठीक है, हर चीज़ ब्लैंक हो गई थी। But Evelyn was not going to give up, लेकिन जो एवलिन है वो गिव अप नहीं कर रही थी। But Evelyn was not going to give up. She was determined, वो बहुत ही ज़्यादा दृढ़ निश्चय की थी to live a normal life, कि वो बिल्कुल नॉर्मल ज़िंदगी जीना चाहती है। She was very much determined that her physical inability, या हम ये कहें her physical disability will not affect her future. She want to become something and she was showing to us that she can become a something. ठीक है, तो but Evelyn was not going to give up, लेकिन एवलिन जो है वो गिव अप नहीं करना चाहती थी। She was determined, वो बहुत ही ज़्यादा डिटरमाइंड थी, वो बहुत ही ज़्यादा दृढ़ निश्चय की थी to lead a normal life, कि उससे बहुत नॉर्मल ज़िंदगी जीनी है। एंड परस्यू, और उसने परस्यू मतलब कि उसने कोशिश करा कि वो फॉलो करेगी हर इंटरेस्ट इन म्यूजिक, कि उसका म्यूजिक में बहुत इंटरेस्ट था, तो she just want to pursue it, she just want to follow that. ठीक है। One day she notice a girl playing a xylophone, तो एक दिन उसने देखा कि एक जो लड़की है वो जाइलोफोन बजा रही है, and decided that she wanted to play it too, और उसने ये डिसाइड किया कि वो भी जाइलोफोन बजाएगी। तो जाइलोफोन लुक्स लाइक this, ठीक है। तो यहाँ पर ये बोला गया कि एक दिन एक लड़की जाइलोफोन बजा रही है, तो she thought that she will also play the xylophone, ठीक है, okay. Most of the teacher discourage her but percussionist Ron Forbes spotted her potential. तो यहाँ पर ये लिख रखा है most of the teacher discourage her, बहुत ही जो टीचर्स थे उन्होंने डिस्करेज किया कि तुम नहीं कर सकते हो, लेकिन एक परकशनिस्ट मतलब बीट प्लेयर जिनका नाम था रॉन फॉर्ब्स, उन्होंने स्पॉट करा, उन्होंने देखा उसे और उसके पोटेंशियल को देखा, उसे क्षमता को देखा। तो परकशनिस्ट रॉन फॉर्ब्स ने आ, हम ये कह सकते हैं एवलिन की क्षमता को देखा, एवलिन की हम ये देखें करेज को देखा, पोटेंशियल को देखा कि भाई ये कर सकती है, साहस को देखा, और इसके अंदर ये एक चीज़ है कि she can play the xylophone. He began by tuning two large drums to different notes. अब उन्होंने क्या किया, दो लार्ज ड्रम्स उसको डिफरेंट नोट्स पर सेट किया, ठीक है, डिफरेंट पिच पर सेट किया। Okay, don't listen through your ears he would say. तो परकशनिस्ट रॉन फॉर्ब्स ने कहा कि तुम अपने कानों से संगीत को मत सुनो, अपने कानों से संगीत को मत सुनो। आप कहोगे कानों को, कानों से ही तो संगीत को सुनते हैं। तो what he said that don't listen through your ears, अपने कानों से मत सुनो। He would say try to sense it some other way. तो उन्होंने कहा ट्राई करो कि म्यूजिक uh, को आप फील करो एक अलग तरीके से, एक अलग वे से। सेज एवलिन, एवलिन ने जैसे बोला, suddenly I realise, says Evelyn, तो एवलिन ने क्या कहा, suddenly I realized I could feel the higher drum from the waist up and the lower one from the waist down. तो एवलिन ने आगे से ये कहा कि भाई सडनली अचानक से उसे ये रियलाइज हुआ कि जो अपर नोट्स आ रहे थे, अपर पिच वाले साउंड आ रही थी, तो वेस्ट कमर के ऊपर उसे वो फील हो रहा था, और जो डाउन पिच के साउंड आ रहा था तो उसे कमर के नीचे से वो फील हो रहा था। तो यहाँ पर आप देख रहे हो हम कानों से म्यूजिक को समझ नहीं सकते, लेकिन वो अपनी बॉडी पार्ट से म्यूजिक की पिच को फील कर पा रही थी। और she said कि जब अपर नोट्स बजते हैं तो मेरी अपर बॉडी सेंस करती है, और जो अगर लोअर नोट्स करते हैं तो मेरी लोअर बॉडी सेंस करती है। Forbes repeated the exercise. तो फॉर्बिस ने क्या किया, वो उन्होंने वही एक्सरसाइज को रिपीट किया। And soon Evelyn discovered that she could sense certain notes in different parts of her body. तो क्या हुआ, तो फॉर्बिस ने फिर वही वाली एक्सरसाइज को रिपीट कराया, और फिर एवलिन ने क्या बोला कि वो कुछ नोट्स को different part of her body, मतलब कि वो महसूस कर पा रही है, सेंस कर पा रही है। I had learn to open my mind and body to sounds and vibrations. तो वो आगे से कहती हैं कि मैंने I had learn to open my mind, कि अब मैंने समझ लिया था कि मेरे को अपने दिमाग को कैसे खोलना है, ठीक है, अपनी बॉडी को वाइब्रेशन के अकॉर्डिंग कैसे रिएक्ट कराना है। तो she was able to sense the music through her body parts. The rest was sheer. जो बाकी की सारी चीज़ें थी वो नीरा था, मतलब पावरफुल फीलिंग थी, डिटर्मिनेशन, उसका दृढ़ निश्चय, will power and hard work, हम जैसे ये कह सकते हैं, इसकी वजह से वो आगे बढ़ी लाइफ में, ठीक है। तो जो उसका will power था, ठीक है, जो उसका पावरफुल फीलिंग थी और जो उसका हार्डवर्क था, that was the main source कि वो बहुत ही अच्छी आगे जाके म्यूजिशियन बनी। She never looked back from that point onwards. तो वो ये कहती हैं कि उस दिन के बाद मैंने कभी भी मुड़कर अपनी ज़िंदगी को नहीं देखा, ठीक है। She toured the United Kingdom, a youth orchestra band, and by the time she was sixteen, she had decided to make music her life. तो she toured, मतलब कि यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, टूर पे जाना, ठीक है, हम कहते हैं नहीं टूर पे गए हैं, तो वो टूर पर गई यूनाइटेड किंगडम में यूथ ऑर्केस्ट्रा बैंड के साथ, और by the time she was sixteen, और जब वो सोलह साल की हो गई, उन्होंने डिसाइड किया कि वो अपने म्यूजिक को ही अपनी ज़िंदगी बनाएंगे। मतलब कि उन्होंने ये डिसाइड किया कर लिया था at the age of sixteen that she will follow music only, कि म्यूजिक ही उसका सब कुछ है। Okay. She auditioned for the Royal Academy of Music and scored one of the highest mark in the history of the academy. तो यहाँ पर बोल रखा है कि उन्होंने ऑडिशन दिया रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक में, और उनको जो मार्क्स मिले वो इतने हाईएस्ट मार्क्स थे कि अकेडमी की हिस्ट्री में भी आज तक किसी ने इतने हाईएस्ट मार्क्स अचीव नहीं कर रखे थे। And scored one of the highest mark, मतलब कि इतने जो मार्क्स हम ये कह सकते हैं कि उन्होंने अचीव करे जितने बहुत कम लोगों ने करे थे। वन ऑफ the highest बोल रखा है ना कि हम ये तो नहीं कहेंगे कि भाई अकेडमी में किसी ने नहीं करे, नहीं, अकेडमी में करे थे, लेकिन they were normal people. Deaf people में, डेफ पर्सन में she was the highest scorer. ठीक है, तो यहाँ पर इसलिए बोला मैंने, आज तक रॉयल अकेडमी के इतिहास में इतने नंबर किसी डेफ इंसान ने नहीं पाए थे। She was in the top list, normal people में टॉप लिस्ट में उसने सबसे हाईएस्ट स्कोर किया था। आसान बात है क्या? मेरे को तो नहीं लग रहा। ठीक है, she gradually move from orchestra work to the solo performances. अब पहले तो वो बैंड के साथ बजाती थी, लेकिन फिर उसके बाद उन्होंने अपना सोलो परफॉर्मेंसेस मतलब सिंगल परफॉर्मेंस देनी शुरू कर दी। At the end of her three year course, तीन साल के कोर्स के बाद, she had captured most of the top awards, तो उसने बहुत ही टॉप अवार्ड्स पाए। And for all this Evelyn won't accept any hint of heroic achievement. अब यहाँ पर इतना उपलब्धि पाने के बाद Evelyn won't accept any hint of heroic achievement, मतलब बहादुर उपलब्धि she won't accept. वो ये नहीं मानती थी अरे मैंने इतना कुछ पा लिया, हम कुछ जिंदगी में इतना सा पा लेते हैं ना, हाय हमने तो ये पा लिया। लेकिन एवलिन इतनी ज्यादा उपलब्धि पाकर she was so kind that she didn't accept, अरे ठीक है हो गया, ओके, ठीक है, यहाँ पर क्लियर हुआ। आगे, if you work hard and know where you are going you will get there. तो यहाँ पर लिख रखा है, एवलिन कहती है कि अगर आप मेहनत कर रहे हो और आपको पता है कि आप कहाँ जा रहे हो तो you will get there, तो तुम वहां जरूर पहुंचोगे। आप मेहनत कर रहे हो और आपको पता है आपको कहाँ जाना है तो ऑफकोर्स ही बात है पहुंच जाओगे। And she got right to the top, the world most sought after multi percussionist with the mastery of some thousand instrument and hectic international schedule. तो यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं कि she got right to the top, अब वो सबसे टॉप पे पहुंची, the world most sought after मतलब most famous popular multi percussionist. Multi percussionist का मतलब क्या है? मल्टी अलग अलग जो हम ये कहें म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट बजा सकता है, ठीक है, with the mastery of some thousand instrument. उन्होंने इतनी ज़्यादा मास्टरी कर ली थी कि इसमें थाउजेंड इंस्ट्रूमेंट में, that she was multi percussionist, मतलब कि वो अलग अलग म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट बजा सकती थी। एंड हैक्टिक और अति व्यस्त इंटरनेशनल स्केड्यूल, और उनका जो स्केड्यूल था वो बहुत ही ज़्यादा व्यस्त था, मतलब कि she was very busy schedule you can say. Okay, it is intriguing to watch Evelyn function so effortlessly without hearing. तो it was very interesting, you can say, intriguing means interesting, बहुत ही जिज्ञासापूर्ण, ठीक है, दिलचस्प था कि उन्होंने uh, कि आप देखो एवलिन को फंक्शन सो एफर्टलेसली, मतलब वो बिना मेहनत के, बिना सुनने की पावर से वो इतनी इतनी परफेक्टली अपनी परफॉर्मेंसेस देती थी, ठीक है। In our two hour discussion she never missed a word. तो यहाँ पर वो कहते हैं कि दो घंटे की डिस्कशन में उन्होंने एक भी शब्द को मिस नहीं किया।
राइटर, ठीक है। Men with bushy beards give me trouble, she laughed. तो जब डिस्कशन हुई एक इंटरव्यू में तो she said, मतलब कि जब नरेटर हमारे को बता रही हैं कि जब दो घंटे की डिस्कशन उनके साथ हुई एवलिन के साथ, तो वो ये उन्होंने एक भी शब्द मिस नहीं किया, मतलब वो आराम से सुन पा रही, मतलब सुन नहीं पा रही थी। She was able to feel कि सामने वाला क्या कह रहा है थ्रू हर आईज, वो होठों को पहचान लेती थी, ठीक है। Men with bushy beard give me trouble, तो वो कहते हैं जो जो मेन है, जो आदमी होते हैं जिनकी घनी दाढ़ी होती है, हंसकर वो कहते हैं वो मुझे प्रॉब्लम देते हैं, ठीक है। She laughed, और वो हंसती हैं। It is not just watching the lips, it's the whole face, specially the eyes. तो वो कहते हैं खाली ये नहीं है कि मैं सिर्फ होठों को देखती हूँ, लेकिन मैं पूरे फेस के एक्सप्रेशन को देखती हूँ और स्पेशली मैं आंखों को देखती हूँ, जिससे मैं समझ पाती हूँ कि सामने वाला कहना क्या चाह रहा है। तो वो यहाँ पर ये कहती हैं कि जो घनी दाढ़ी वाले लोग होते हैं वो थोड़ी मुझे प्रॉब्लम देते हैं, ठीक है। Specially the eyes, she speaks flawlessly with a Scottish lilt, मतलब कि हम ये कह सकते हैं वो स्कॉटलैंड से बिलोंग करती थी, तो स्कॉटिश लिल्ट था, मतलब उच्चारण, मतलब कि एक्सेंट था उनके अंदर स्कॉटिश लिल्ट, ठीक है। और वो बिना रुके बोली, लेकिन हाँ स्कॉटिश लिल्ट में बोली। My speech is clear because I could hear till I was eleven. तो एवलिन कहती हैं कि मेरी स्पीच जो है वो बिल्कुल क्लियर है क्योंकि मैं ग्यारह साल तक सुन पाती सुन सकती थी। She says but that doesn't explain how she managed to learn French and master basic Japanese. लेकिन ये समझ नहीं आता है, नरेटर कहती हैं कि ठीक है तब ग्यारह साल तक तो वो सुन सकती थी, तो that is why उनकी जो स्पीच है वो बहुत क्लियर है, लेकिन उन्होंने फ्रेंच कैसे सीखी और जापानीज, बेसिक जापानीज लैंग्वेज कैसे सीखी, that was the mystery thing कि बिना सुन के उन्होंने ये लैंग्वेज को कैसा सीखा और कैसे बोलना सीखा, that was a mystery. As for a music, she explained, it pours in through every part of my body. It tingles in my skin, my cheekbones and even in my hair. तो वो म्यूजिक के लिए एवलिन कहती हैं it pours in through every part of my body. She says कि जो संगीत है वो मेरे शरीर के हर पार्ट में आता है, मतलब I can feel it through the pores. जो पोर्स होते हैं स्किन में, हर एक एक पोर से जो संगीत है वो मेरे अंदर आता है, ठीक है। और it tingles in the skin, और वो गुदगुदी करता है, मतलब it it vibrates in my skin, जिससे मुझे पता चलता है अपर नोट है या लोअर नोट है, ठीक है। आगे when she plays the xylophone, जब वो xylophone बजाती हैं, she can sense the sound passing up the stick into her finger tips. अब जब वो xylophone बजाती हैं तो जब वो स्टिक से मारती हैं तो स्टिक से जो वाइब्रेशन उनके फिंगर टिप से उनके बॉडी में एंटर होता है, तो she can feel everything. By leaning against the drum, अब वो कहती हैं by leaning against the drum she can feel the resonance uh, flowing in her body. तो यहाँ पर क्या है, वो यहाँ पर कहती हैं कि जब बाय लीनिंग अगेंस्ट, अगर वो ड्रम के पास जाती हैं तो जो ड्रम की वाइब्रेशन होती है, जो गूंज होती है, वो उनके बॉडी पार्ट में आती है, ठीक है। On a wooden platform she removes her shoes so that a vibration pass through her bare feet and up her legs. और अगर वुडन प्लेटफॉर्म हो तो वो क्या करती हैं, जो अपनी चप्पल होती है, जूते, उनको उतार देती है, नंगे पाँव खड़ी होती है, ताकि जो साउंड है, जो वाइब्रेशन है, वो उनके लेग से बॉडी में एंटर हो जाए, ठीक है, feet and upper legs. Not surprisingly, इतना हैरानी की बात नहीं है, Evelyn delights her audience. Evelyn हमेशा खुश करती है अपनी ऑडियंस को, ठीक है, हैप्पी करती है। In nineteen ninety one she she was presented the Royal Philharmonic Society prestigious soloist of the year award. तो यहाँ पर क्या लिख रखा है, यहाँ पर लिख रखा है not surprisingly, इतना हैरानी की बात तो नहीं है, एवलिन डिलाइट्स, एवलिन खुश करती है अपनी ऑडियंस को, ठीक है। Nineteen ninety one nineteen ninety one में she was presented with the Royal Philharmonic Society prestigious soloist of the year award. तो उन्हें क्या मिलता है, फिलहार्मोनिक सोसाइटी प्रेस्टिजियस अवार्ड मिलता है। सोलोइस्ट मतलब एकल कलाकार ईयर अवार्ड, मतलब कि सोलो अवार्ड मिलता है, सोलोइस्ट ईयर, ठीक है। She says master percussionist James Blades, God may have taken her hearing, but she has given her some back something extraordinary. तो एक percussionist James blades हैं, वो कहते हैं कि गॉड ने चाहे उसके सुनने की पार ले ली, लेकिन कुछ एक अद्भुत चीज एवलिन को प्रदान करी है। पहले तो फिलहार्मोनिक सोसाइटी प्रेस्टिजियस अवार्ड उसको मिलता है, ठीक है, और उसके बाद परकशनिस्ट जेम्स ब्लेड भी बोलते हैं, सो that is like बहुत ही बड़ी सक्सेसफुल चीज एवलिन को मिलती है। What we hear she feels far more deeply than any of us. मतलब यहाँ लिख रखा है कि हम जो सुनते हैं ना, उससे ज़्यादा वो आ, संगीत को महसूस कर लेती है, जितना हम सुन नहीं पाते उतना वो महसूस कर लेती है। That is why she expresses music so beautifully. इस वजह से वो संगीत को इतनी सुंदरता से प्रस्तुत करती है। Evelyn confesses that she is something of a workaholic workaholic मतलब यहाँ पर ये कह सकते हैं एवलिन ने खुद कन्फेस किया, उसने खुद बोला कि हाँ वो एक ऐसी लड़की है जो बहुत ही ज़्यादा काम में डूबे रहने वाली है, वर्काहॉलिक है वो, ठीक है। I have just got to work often harder than classical musician. तो I have just got to work, मैं यहाँ पर एवलिन कहती हैं कि I have just got to work often लग लगभग जो हम ये कह सकते हैं कई बार हार्डर होता है, मुश्किल होता है then classical musician, जो इतना वर्कलोड है जो क्लासिकल म्यूजिशियन से भी कई बार लगभग बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। But the rewards are enormous, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि जो अवार्ड्स हैं, उसे रिवॉर्ड जो मिले हैं वो एनॉर्मस हैं, वो बहुत बड़े हैं। जो रिवॉर्ड उसकी उसने जो मेहनत करी है उसका जो फल है वो बहुत बड़ा है।
ठीक है। Apart from the regular concert, Evelyn also give free concerts in prison and hospital. अब रेगुलर कॉन्सर्ट्स की जगह भी हम ये कहें, इसके अलावा एवलिन फ्री कॉन्सर्ट्स भी करती हैं, प्रिजन में भी करती हैं, हॉस्पिटल्स में भी करती हैं। She also gives high priority to the classes for young musician, और उनकी प्रायोरिटी होती है जो यंग म्यूजिशियन होते हैं ना, उनके आगे वो ज़्यादा परफॉर्मेंस दे, उनको ज़्यादा इंडल्ज करें, ठीक है। Anne Richlin, Anne Richlin of the Beethoven Fund for the Deaf Children says, वो ये कह, क्या कहते हैं Anne Richlin, she is a shining inspiration for deaf children. तो वो डेफ चिल्ड्रन के फंड के हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि एन रिचलिन थे, ठीक है। तो वो यहाँ पर कहते हैं कि she is a shining inspiration, वो बहुत ही बड़ी इंस्पिरेशन है डेफ चिल्ड्रन के लिए, ठीक है। They see that there is nowhere that they can not go. अब वो यहाँ पर ये कहते हैं कि वो इतनी बड़ी इंस्पिरेशन है डेफ चिल्ड्रन के लिए कि अब वो ये दिखाते हैं that they see that there is nowhere that they can not go, मतलब वो इतनी बड़ी इंस्पिरेशन है कि वो ये सामने वालों को ये दिखा देती है कि ऐसी कोई भी जगह नहीं है आप जहां तक नहीं पहुंच सकते, मतलब आप हर जगह पहुंच सकते हो, ठीक है। Evelyn Glennie has already accomplished more than the most people twice her age. तो एवलिन ग्लेनी ने हम ये कह सकते हैं बहुत ही ज़्यादा उपलब्धि पाई जो मे बी जो उसकी उम्र के दुगने लोग भी हों उन्होंने भी ना पाई हो, ठीक है। तो पीपल ट्वाइस हर एज मतलब कि ज़्यादा उन्होंने उपलब्धि पा ली, जो उम्र में उससे डबल है ना, उन्होंने भी उतनी उपलब्धि नहीं पाई होगी जितनी उन्होंने सक्सेस पाई है, ठीक है। She has brought percussion मतलब beats to the front of the orchestra and demonstrated that it can be very moving. तो उन्होंने ये दिखाया कि जो बीट्स हैं इन फ्रंट ऑफ ऑर्केस्ट्रा, और उन्होंने साबित कर दिया कि it can be very moving, कि it can be very moving मतलब क्या हुआ, it can be it can have a great impact, that the simple thing, ठीक है। तो यहाँ पर हमने देख लिया, okay. She say she has given inspiration to those who are handicapped. तो हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि उन्होंने इंस्पिरेशन दी उन लोगों को जो बहुत ही आ, क्या थे फिजिकल डिसेबिलिटी के कारण ये सोचते थे कि भाई मैं ये नहीं कर सकता, लेकिन she was inspiration to those people जो बहुत आ, हम ये कह सकते हैं कि प्रॉब्लम में थे या दे वर हैंडीकैप्ड, ठीक है। People who look to her and say, जो लोग थे वो उसे देख कर कहते थे if she can do it I can, अगर ये कर सकती है तो मैं भी कर सकती हूँ या मैं भी कर सकता हूँ। And not the least she has given enormous pleasure to million. और ये भूल ये not the least, और एंड में वो चैप्टर को ख़त्म करते हुए कहती हैं कि लास्ट में मैं ये नहीं कहूँगी कि खाली उन्होंने इंस्पिरेशन दी बल्कि सामने वालों को प्लेजर भी दिया, खुशी भी दी थ्रू हर म्यूजिक, ठीक है। तो यहाँ से मिलियंस मतलब मिलियन लोगों में, and this is the end of the chapter. तो ये छोटी सी कहानी थी, बहुत अच्छी थी। अब क्विज खेल लेते हैं, लेकिन क्विज का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, और कमेंट सेक्शन में I need your answer because ये आपका होमवर्क होता है। तो पहला क्वेश्चन हम देख लेते हैं।
Who was deaf in the lesson? मैं आंसर नहीं बताऊंगी, कॉपी में फटाफट लिखो ताकि कमेंट सेक्शन में कर सको answer. Question number two, how old was Evelyn when she went to Royal Music Academy? Question number three, when was Evelyn deafness noticed? Comment section में I need your answer. Quiz number two, ठीक है, लेकिन पहला फोर्थ क्वेश्चन रह गया तो इसे भी कर लो। Who is the author of this story? हो गया। Quiz number two start. Evelyn Glennie took dash to the next level. Question number two, who is the author of the chapter? And this is the end of the video और I hope आपको वन शॉट इसका अच्छा लगा हो, ठीक है। I try to cover every point. अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसका होमवर्क करके ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा ताकि मैं उसे चेक कर पाऊँ। और अगर आपको ऐसी वीडियोस चाहिए तो जस्ट Padhle के साथ जुड़े रहिए, हम सारे चैप्टर्स को वन शॉट में आपके लिए ज़रूर लाएंगे। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। चलिए, thank you so much everyone, bye bye, take care. Just Padhle के साथ बने रहिए।